नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम बात करेंगे acesulfame potassium को लेके, और कोई इनको acesulfame potassium भी बोलते हैं। ये एक कॉमन स्वीटनर है। ये वीडियो आ, हम कर रहे हैं एक सीरीज़ के अंतर्गत, मतलब हम एक सीरीज़ कर रहे हैं जिसमें food additives या फिर जो जो चीज़ें सप्लीमेंट में यूज़ होता है एडिटिव को लेके चालू करके कोई भी केमिकल, उनको लेके एक एक कंपोनेंट का हम वीडियो बनाएंगे। तो फर्स्ट का ये था टू वन वन को लेके, अभी हम acesulfame potassium को लेके कर रहे हैं। तो आपकी सुविधा के लिए सारे इन्फॉर्मेशन लेके मैंने एक ब्लॉग पोस्ट कर दिया है twenty K G down dot com में, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है। आप वहाँ पे जाके ये देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं अपनी ईज में, और पढ़ा पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। उसमें सारे लिंक्स हैं, रेफरेंसेस हैं, आप आपका टाइम लेके पढ़ लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। acesulfame potassium एक सिंपल भाषा में कहें तो नॉन कैलोरीफिक स्वीटनर है, artificial sweetener है, जो डेफिनेटली लैब में ही बनता है, और ये Sucrose से दो सौ गुना ज़्यादा स्वीट है। और इसका बेनिफिट वही है जो मैंने कहा कि ये ह्यूमन बॉडी में मेटाबोलाइज होता ही नहीं है। आप लिए और ये यूरिन के साथ एक्सक्रीट हो गया। बाकी भी कुछ अलग तरीके से अगर एक्सक्रीट हो सकता है तो वो भी हो सकता है, पर एक्सक्रीट हो जाएगा, ये ह्यूमन बॉडी मेटाबोलाइज नहीं करता है। तो इसीलिए ये नॉन कैलोरीफिक है और इसको जैसे डाइट वाले कोई भी चीज़ में यूज़ किया जाता है। तो इसके अगर प्रोडक्शन, ये कब बना ये ये चीज़, इसके बारे में अगर बात करें तो उन्नीस सौ साठ साल में वेस्ट एजी करके एक जर्मनी कंपनी है। मेरा प्रोनाउंसिएशन यहाँ गलत हो सकता है क्योंकि ये जर्मन कंपनी है, उनका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा अलग होता है। वेस्ट एजी करके एक जर्मन कंपनी उन्नीस सौ साठ में बहुत सारे सीरीज़ में केमिकल या फिर artificial sweetener बनाए थे। उसमें से एक है acesulfame potassium, बहुत सारे बनाए। और इसका केमिकल स्ट्रक्चर जो है, जो रिंग स्ट्रक्चर है, वो अपना सैकरिन के साथ बहुत ही मिलता जुलता है, पर ये सैकरिन नहीं है, इनके प्रॉपर्टीज अलग। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जिसके लिए ये यूज़ होता है बहुत सारी चीज़ों में, और देखेंगे कभी कभी ये एक केक मिक्स ये सब चीज़ों में भी यूज़ होता है कि इनका जो क्रिस्टलाइन फॉर्म है acesulfame potassium का, वो दो सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक ही स्टेबल है, मतलब ब्रेक डाउन नहीं करेगा उतने टेम्परेचर में। बहुत कम स्वीटनर्स हैं जो ऐसा प्रॉपर्टी शो करते हैं। तो अगर इसका यूजेज हम देखें तो हमेशा आपको दिखेगा, देखिए ये इंटरेस्टिंग चीज़ है क्योंकि हम पहले भी देख चुके हैं कि कोई भी प्रोडक्ट लीजिए, मैं देखिए कोई प्रोडक्ट यहाँ रखा भी नहीं हूँ, किसी का नाम भी नहीं लिया हूँ, कोई ख़राब लग सकता है, किसी के बारे में मैं ख़राब नहीं बोलूँगा पर लग सकता है इसलिए। पर अगर आप आपके पास कोई प्रोडक्ट है उसके पीछे acesulfame potassium लिखा हुआ है, तो आप, आप ज़रूर देखिएगा कि उसके साथ उसका कोई और दोस्त भी है। मतलब acesulfame potassium अकेला नहीं चलता है, उसके साथ या तो सुक्रोलोज या फिर एस्पार्टेम जो और एक स्वीटनर है, ये मिलके एक ब्लेंड बना के फिर स्वीटनर बनाता है। इसका रीज़न ये है कि ये बहुत स्वीट है, पर इसका एक acesulfame potassium का एक अलग सा आफ्टर टेस्ट है, वो कड़वा है, बिटर आफ्टर टेस्ट है। उसको हटाने के लिए दो या फिर कोई और स्वीटनर के साथ मिला के ये बनाया जाता है। और अगर आप बोलते हैं इनका रेगुलेशन, तो fifteen M G per body K G weight K G body weight, इसके हिसाब से इसका रेगुलेटेड यूजेज, डेली यूजेज रखा गया है। मतलब पर के जी बॉडी वेट में fifteen M G of acesulfame potassium daily, ये है अपर लिमिट इसका रखा गया है joint expert committee of food additives, जो कि डब्ल्यू एच ओ और दो एक और ऑर्गेनाइजेशन जोड़ के बनाते हैं। ये ऑर्गेनाइजेशन जो ये सब बनाते हैं, वर्ल्ड वाइड स्टैंडर्ड्स बनाते हैं। और U S F D A के बात करें, मतलब Food and Drug Authority of United States, उनके अगर बात करें तो वो इनको दो बार रेगुलेट किए हैं। एक तो उन्नीस सौ अट्ठाईस एटी एट नाइनटीन एटी एट में किए हैं, जहाँ पे ये बोले हैं कि कोई भी ड्राई फूड में आप इसको डालो। और फिर जाके उसको रिवाइज किए दो हज़ार तेरह में, जहाँ के जाके बोले कि कोई भी फूड में जनरल पर्पस स्वीटनर के हिसाब से इसको आप डाल दो। तो ये है इनके यूजेज, कहाँ कहाँ के यूज़ होता है और कैसे यूज़ होता है, किसके साथ यूज़ होता है। अभी मैं ट्रायल में आता हूँ, क्लिनिकल ट्रायल में टोटल चार ट्रायल के बारे में बात करेंगे जो, या फिर स्टडीज़ के बारे में बात करेंगे, जिसके जो आपको थंबनेल में भी दिखा होगा कि चार स्टडीज़ मैं बोला हूँ। तो फर्स्ट वाला आता है जॉर्ज एट ऑल, मतलब जॉर्ज एंड उनके साथी मिलके जब दो हज़ार दस में ये स्टडी किए टू सी के ये ब्रेकडाउन होता है कि नहीं। तो ये ब्रेकडाउन होता है और ब्रेकडाउन होके एक टॉक्सिक कंपाउंड बनता है, पर वो बहुत ज़्यादा मात्रा में होना चाहिए टॉक्सिक होने के लिए। और ए सी के पे भी, मतलब एस के बोलते हैं इसको शॉर्ट में, उसको भी बहुत ज़्यादा मात्रा में होना चाहिए। तो आ, ये इतना ज़्यादा मात्रा में ह्यूमन एक्सपोजर में नहीं होता है, ये यू एस एफ डी ए का मानना है। इसीलिए यू एस एफ डी ए बोले कि इसके ऊपर फर्दर स्टडी होने का कोई ज़रूरत नहीं है, पर ये एक ज़्यादा मात्रा में टॉक्सिन बनाता है। और जामिन बी और उनके साथ ही मिलके एक स्टडी किया दो हज़ार सत्रह में, जो ये दिखने के लिए कि ये बॉडी वेट बढ़ाता है कि नहीं और कुछ कुछ इफेक्ट करता है कि नहीं। तो ये स्टडी हुआ था ह्यूमन में नहीं, माइस में। बहुत सारे स्टडीज माइस में होता है, सुअर में होता है, क्योंकि उनके कुछ कुछ मेटाबॉलिक पाथवे, उनके कुछ कुछ फिजियोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक ह्यूमन के साथ मिलते हैं। तो ये माइस में हुए थे और ये देखा गया कि माइस का बॉडी वेट बढ़ता है एस के यूज़ करने में और प्रोलॉन्ग यूज़ करने में, ज़्यादा डोजेज में यूज़ करने में। ऑल्दो इसका कोई कैलोरीफिक इफेक्ट तो है नहीं, पर फिर भी होता है। और दो दूसरा चीज़ जो मान पकड़ा गया वो है ये कि जो माइस के गट माइक्रोबायोम है उसके स्ट्रक्चर को ये चेंज करता है। तो माइक्रोबायोम क्या है ये सबको पहले आपको बताना पड़ेगा। देखिए, कोई भी लिविंग लिविंग ऑर्गेनिज्म, जैसे हम ह्यूमन हैं, उनके कोई भी बॉडी के हिस्सा पकड़ लीजिए, जैसे कि कान हो गया, कान के अंदर हो गया, या मुंह के अंदर हो गया, या फिर अपना गट हो गया, वहां पे बस उस जगह पे रिस्ट्रिक्टेड जितने सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो एक के ऊपर दूसरे डिपेंड करके रहते हैं या फिर इंडिविजुअली रहते हैं, जितने सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके क्यूमुलेटिव जीनोम को बोलते हैं माइक्रोबायोम। तो ये देखा गया है कि acesulfame potassium माइस के गट के माइक्रोबायोम को चेंज करता है, मतलब उसका टोटल कंपोजिशन को चेंज करता है, ये भी देखा गया था। ये दो हज़ार सत्रह का स्टडी है। दो हज़ार ग्यारह में एक स्टडी किया गया था जो ह्यूमन में किया गया था, और उस स्टडी में ये दिखाया गया था कि देखने के लिए कि जो प्रेग्नेंट वुमन है अगर वो कंटिन्यूसली acesulfame potassium लेते हैं अपने डाइट में, और आफ्टर बेबीज बर्थ अगर जिस टाइम पे लैक्टेटिंग होते हैं वो मतलब बेबी मदर्स मिल्क लेते हैं, उस टाइम पे भी अगर ये लेते हैं तो उसका कोई नेगेटिव इफेक्ट है कि नहीं। तो दो चीज़ देखा गया। फर्स्ट चीज़, प्रेगनेंसी के दौरान acesulfame potassium प्लेसेंटा के थ्रू जाके बेबी तक पहुंचता है, ये पाया गया। दूसरी चीज़ ये पाया गया कि आफ्टर बर्थ जब बेबी मदर्स मिल्क लेता है तो मदर्स मिल्क से भी ये आके बेबी तक पहुंचता है अगर मदर कंटिन्यूअसली acesulfame potassium के एक्सपोजर में हो तो, ओरल ऑफ कोर्स। पर इसमें ये भी लिखा गया स्टडी में कि आ, इसका कोई सीरियस साइड इफेक्ट इन्फेंट में पाया गया नहीं है। आप है रिसर्च पेपर वो देख लीजिएगा, उसमें सारे डिटेल्स, मैं तो शॉर्ट में बता रहा हूँ, आप पूरा पढ़िएगा पूरा, उसमें बहुत सारे डिटेल्स होते हैं। और दो हज़ार तेरह में, ये लास्ट वाला स्टडी है जो मैं बता रहा हूँ, दो हज़ार तेरह में एक इन्वेस्टिगेशन किया गया था Wayne H C N et al, मतलब उनके दोस्त मिलके, और उसमें ये ढूंढने के लिए कि अगर long term exposure करते हैं, रियली long term exposure करते हैं acesulfame potassium का ह्यूमन में, सॉरी माइस में, तो उसका क्या इफेक्ट होता है। ये भी माइस में हुआ था, ह्यूमन में नहीं। तो उसका इफेक्ट ये है कि उनके जो कॉग्निटिव कैपेबिलिटी है उसमें असर करता है, वो घट गया था, ये पाया गया था। मतलब कि उनका मेमोरी जो है वो घट गया था, बाकी कोई न्यूरोलॉजिकल एस्पेक्ट में कोई इफेक्ट नहीं नजर में आया था इस स्टडी में। तो आ, मैं जितना ढूंढा मुझे ये चार जो स्टडीज़ हैं ये बहुत आ, मतलब प्रॉपर लगे, मतलब जो उठ के आया है, पर ह्यूमन ट्रायल्स बहुत कम हुए हैं। तो आखिर में ये हम सम अप कैसे करें? देखिए, ऑन ए जनरल और अगर नॉर्मली आप देखें इसको तो इसके ऊपर जो जो स्टडी हुए हैं उसमें नेगेटिव उतना इफेक्ट है नहीं, और माइस में हुए तो माइस में और ह्यूमन में सिमिलरिटीज जितने भी है अंतर भी बहुत सारा है, तो हम कंक्लूड नहीं कर सकते हैं कि वो नेगेटिव इफेक्ट्स ह्यूमन में होंगे। पर ये भी हम नहीं कर सकते क्योंकि उतना स्टडीज नहीं हुआ है कि ये चीज़ का साइड इफेक्ट्स नहीं है। तो जैसे सारे चीज़ों के लिए हम बताते हैं कि जितना हो सके केमिकली प्रोड्यूस्ड एडिटिव्स या ऐसा कोई चीज़ से दूर रहिए, वो अच्छा है। पर आज के दिन में अगर वो पॉसिबल नहीं है तो ठीक है, वो आपके ऊपर है। पर जितना हो सके हम कहेंगे कि आर्टिफिशियल, क्योंकि देखिए artificial sweetener डालने का जो मेन पर्पस होता है ना फूड एडिटिव में, फूड एडिटिव करके कि आपका कैलोरी ना बढ़े, आप पतले हो, तो वो होता नहीं है। जैसे मैंने कहा कि आप बिंज ईटिंग करते हो, आप सोचते हो कि खा ही लेता हूँ, ज़्यादा खाता हूँ, तो बेसिकली इफेक्ट उल्टा पड़ जाता है, क्योंकि हम इसको एक लाइसेंस पकड़ लेते हैं कि हमारे पास ऑप्शन है बहुत सारा खाने का। तो इसीलिए हम कहेंगे हो सके जितना आप अवॉइड कर पाएँ, नहीं हो सके तो कुछ नहीं कर सकते। पर ये था ओवरऑल इन्फॉर्मेशन इस कंपाउंड का, और जो बहुत सारे यूज़ होते हैं, वो क्यों दूसरे चीज़ के साथ मिलके यूज़ होता है, उसका कोई इंटरेक्शन है कि नहीं दूसरे चीज़ों के साथ। जितना हो सके मैंने डाल दिया यहाँ पे। twenty K G down dot com में ये आर्टिकल है, आप जाके पढ़ लीजिए और सारे रेफरेंसेस को स्टडी कीजिए। और अगले वीडियो में हम दूसरे चीज़ों को लेके भी बात करेंगे और ये सीरीज चलता जाएगा क्योंकि बहुत सारे food additives हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो तक, अपना स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। चलिए।